कोरोना वारस का कहर पुरे दुनिया में देखा जा रहा है अब देश में भी कोरोना के मरीज पढ़ते ही जा रहे हैं साथ ही राज्य में कोरोना सबसे जादा मरीज है शहर में भी सोमवार को यह मरीज बढ़कर सोला हो गए है शासन प्रशासन नेता उद्वारा जनता से सब अपने अपने तरीके से अपिल भी कर रहे हैं उसी तरह जोन 3 के डिसी पी राहूल माकनिकर इन्हों ने भी कविता के जरीए शहर की जनता से घर में रहने की अपिल की है मैं डिसीपी राहूल मकनिकर सोंत्री नाकपूर सीटी से कुछ आपके साथ गुपतगू करना चाहता हूँ इन दिनों कोरोना वाइरस का कहर इस तरह बर्फा है दुनिया में कि बहुत सी जाने जा चुकी हैं तो भी मेरे कुछ भाई भैन रोड पे दिखाई दे रहे हैं नाकाबंदी जारी हैं पुलिस ने कुछ एडवाईजरी भी जारी की हैं तो भी थोड़ा सा सीरियसनेस कम महसूस हो रहा हैं मेरी आपसे गुजारिश है कि अपने अपने घरों में रहें मेरा मकसद बिलकुल हंगामा खड़ा करना नहीं है मेरी कोशिश है कि इसमें तुछ कुछ तकदिली आनी चाहिए कुछ बदल होना चाहिए हम जैसोने घर पे रहना चाहिए एक शाहर करता है बेवज़ घर से न आख मिलाने की जरुरत क्या है सब को मालूम है कि बहर की हवा है कातिल यूही कातिल से उलजने की जरुरत क्या है दिल बहलाने के लिए गर में वज़य काफी दिल बहलाने के लिए घर में वजय काफी यहीं गली में बटकने की जरुरत क्या है जिन्दगी एक नियामात इसे संबाल के रख कपरका हो और समशानों को सजाने की जरुरत क्या है तूफान के हालात है मेरे दोस्त तूफान के हालात है न किसी सफर में रहो ईद के चांद हो अपने घर के लिए उनकी खुद किस्मती है कि उनकी नजर में रहो माना बंजारों की तरह घुमे हो हर डगर वक्त का तकाजा है अपने ही शहर में रहो अपने ही घर में रहो तुमने खाक चानी है हर गली चोबारे की कुछ दिन की बात है मेरे दोस्त अपने ही घर में रहो कदम चाह रहे कि बाहर गुमाए मन ने कहा जाना है तो चले जाओ लोट कर ना आप आओगे मन ने कहा जाना है तो चले जाओ लोट के ना आप आओगे रुख जाएगे तो जीवन को ना खोना पड़ेगा रुख जाओगे तो जीवन को ना खोना पड़ेगा वरना कोरोना कहकर तुमको जिन्दगी वर रोना पड़ेगा बड़े दौर गुजरे है जिन्दगी के ये दौर भी गुजर जाएगा थाम लो अपने पाउं को घर में ये मनजर भी अपने आप थम जाएगा मेरे दोस्तों ये बहुत कटिन गड़ी है और इसका कोई इलाज नहीं है अपने आपको संबालना यही इसका इलाज है हमने सोचा ही न था कि हम बदल सकते थे गिरते गिरते कहीं इनसान संबल धकते थे हम ठेरे रहे जिल के पानी की तरह दरिया होते तो कहीं दूर निकल चुके होते थे न सोचो की परवत का छुकाव बदलेगा, न सोचो की नदी का बहाव बदलेगा, ये आलम जरूर बदलेगा, थोड़ा तुम बदलो थोड़ा हम बदलेंगे, जमना अपने आप बदल जाएगा और कोरोना हमसे दूर हो जाएगा, यही बिनति के साथ आपके रिक्वेस्ट कर पता हूं कि आप अपने गरों में रहें, सुरक्षित रहें, थैंक यू बेरी मच्च